Hey everyone, welcome back to my channel. I am Simran Sahni and आज की इस वीडियो में ना हम देखने वाले हैं after dinner situation of each and every student. हमारी स्टूडेंट लाइफ में, चाहे बोर्ड एग्जाम स्टूडेंट हो, चाहे अभी 9th में आए हो, 11th में आए हो या 8th का कोई छोटा बच्चा भी हो, आफ्टर डिनर सिचुएशन हमारी लाइफ में कैसी होती है, कितने कंफ्यूज हम रहते हैं और हमें क्या करना चाहिए, that will see in today's video. एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या होती है, अपने आप को इस फोन से छोड़ना, ये प्यारे प्यारे गानों से छोड़ना म्यूजिक लवर्स को, और अपने आप को नींद से दूर रखना, यानी कि हमें नींद ना आए। तो नींद से बचने के लिए तो अभी अभी मैं वॉक करके आई हूँ, जैसे कि मुझे नींद ना आए। बट उसके बाद भी एक प्रॉब्लम हमारे साथ में होती है एंड तुम सबके साथ में भी होती है, तो मुझे नीचे कमेंट करके बताते रहो कि तुम्हारे साथ में भी होती है या नहीं होती है। अब सबसे डिफिकल्ट काम हमारे लिए क्या होता है, दो चीज़ों के बीच में फैसला करना। सबसे मुश्किल सिचुएशन ये होती है कि ये डिसाइड करें कि ये स्टडी टेबल पे बैठ के पढ़ना शुरू करें, जहाँ पे सब कुछ रेडी है, जैसे मैंने आप लोगों को बता रखा है, स्टडी जीपीएस is ready, पता है कि काफ़ी सारे टिक्स लगने हैं, अभी पढ़ाई बची हुई है, सिलेबस बिल्कुल सॉर्टेड आउट है, उतना ही सामान यहाँ पे है जो जो बुक्स चाहिए इस टाइम की पढ़ाई के लिए, एवरीथिंग is ready, पानी की बॉटल भी है, पेन्स भी है, सब कुछ है, बट फिर भी कंफ्यूजन होता है। कंफ्यूजन इसलिए होता है क्योंकि ये प्यारी प्यारी नींद जो हमारी होती है, तो बचपन से रात की नींद सबसे एसेंशियल है हमारी बॉडी के लिए। यही होता है, चल यार आज सुबह 4 बजे का अलार्म लगा दूँ, सुबह 4 बजे से उठ के पढ़ूंगा ही पढ़ूंगा। या फिर कई सोचते हैं आज रेस्ट कर लेता हूँ, आज अपनी बॉडी को फुल रेस्ट दे देता हूँ, कल सुबह ना मैं, इवन बोर्ड एग्जाम स्टूडेंट भी इस टाइप का प्रोक्रास्टिनेशन करते हैं कि आज ना मेरी हिम्मत नहीं हो रही है पढ़ने की, मैं कॉपी खोलूंगा तब भी नहीं पढ़ पाऊंगा, कल से कोई नहीं पढ़ेगा।
बट तो कल
ये कल कभी भी नहीं आता है, कल वाली सिचुएशन है ही नहीं। तो आज से अभी से इसी रात में सब कुछ पढ़ के हमें सोना है और ये सब सारे नाइट आउट सीख चुके हैं। और आज मैं तुम्हें दिखाने वाली हूँ, even after 9 PM if you are going to study, तब भी तुम अपना स्टडी जीपीएस के सारे टिक्स लगा सकते हो, सिलेबस को जुपिटर तक पहुंचा सकते हो। अगर तुम रात को 9 बजे के बाद भी अगर पढ़ने बैठे हो because of school, तुम्हें दोपहर में पढ़ने का टाइम नहीं, अगर इस समय से भी पढ़ोगे, today I will show you कि तुम्हें यही ऑप्ट करना है। अगर 99% चाहिए, अगर वो वाला गोल चाहिए ना, तो तुम्हें सोना नहीं है, ना ही तुम्हें कल पे टालना है, तुम्हें जो तुम्हारा काम है उसे रात में ही कंप्लीट करना है। तुम्हें क्या डिसाइड करना है कि बेड पे बैठ के पढ़ोगे या यहाँ स्टडी टेबल पे। तो मैं तो रिलैक्स होके अपने बेड पे बैठ के ही पढ़ती हूँ एंड तो मैं तो बेड पे बैठ के पढ़ी हूँ, तुम्हारा देखना है तुम्हें कि तुम्हें स्टडी रूम में पढ़ना है या बेड पे। तो जब पढ़ने बैठ रही हो तो सबसे ज़रूरी चीज़ तुम्हारा जो बैग है, मैं बैग में सारी की सारी एसेंशियल चीज़ें एक बार ही भर लेती हूँ कि बार बार ना उठना पड़े, क्योंकि जितनी बार उठोगे ना उतनी बार तुम्हें ऐसा लगेगा कि यार क्या हो रहा है।
ये तुम्हें क्या
तो चलो सारा सामान इकट्ठा कर लेते हैं जो हमें पढ़ना है और फिर battle on. To the study GPS, सिर्फ वही बैग ज़रूरी नहीं है, हाथ में भी पकड़ लेना जो तुम्हारी मर्जी हो। According to the study GPS ही अपने जो स्टेशनरी है और जो अपनी पढ़ाई है वही रखना है इसके अंदर, कि ज़्यादा पढ़ाई देख के भी फिर बंदे को डर लगता है यार इतना सारा सिलेबस बचा है। तो वही वही बुक्स रखना जो आज रात को पढ़ाई में तुम्हारे काम आने वाली है।
और सबसे इंपॉर्टेंट थिंग, बेड पे पड़ने वाला स्टडी टेबल। वैसे तुम तकिए भी यूज़ कर सकते हो, बट मेरे पास तो बचपन से यही है तो मैं तो यही यूज़ करती हूँ। तो इसको रख देते हैं जगह पे, make it an event and study. मैं settle for the night owl battle. एक चीज़ भूल गई, पानी की बॉटल। कोई नहीं, मैं तो जादू से ले आऊँगी। पानी आ गया, तो चलो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो आज मैं जीने वाली हूँ class 10 board exam student की लाइफ। तो आज मैं पढ़ने वाली हूँ SST and English. दो सब्जेक्ट फाइनल करे हुए हैं, एक SST एक इंग्लिश। कोई भी पहले ले सकते हो, बट मैं पहले ले रही हूँ SST का chapter the rise of nationalism in Europe. और सभी GPS में इसमें टिक लगाने के बाद ही हम अपना नेक्स्ट काम करने वाले हैं। So let us start. तो SST का पूरा फुल सेटअप रेडी हो गया है। मैंने NCERT book ज़रूर रखी है, because NCERT book में से मेजर पॉइंट्स जो हाईलाइटेड पॉइंट्स होते हैं उनको पढ़ते रहना चाहिए बीच बीच में से, बाकी अपने इंपॉर्टेंट नोट्स में से पढ़ो, वरना यूट्यूब चैनल पे सिमरन दीदी के वीडियो तो डली हुई है नेशनलिज्म इन यूरोप की छोटे बोर्ड पे, अभी उसी से पढ़ लेना। 2-3 दिनों में नई वीडियो आ जाएगी डिजिटल बोर्ड के ऊपर, तो वहाँ से पढ़ लेना, ठीक है। तो पूरा जब तक ये चैप्टर किल नहीं होता, अब आज इसको ऐसे पढ़ना है रात को कि विद इन जितना भी घंटे लगे तुम्हारे को इसको पढ़ने में, important question, short question, long MCQ with map work, सब कुछ कंप्लीट हो जाना चाहिए। So let's start. एक बात मुझे तुम्हें बतानी थी, वीडियो देखते देखते जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है उसको साथ के साथ लिखते रहा करो। ब्लाइंडली वीडियो देखने की भी ज़रूरत नहीं है, एक्टिवली वीडियो को देखा करो कि जो तुम्हें टीचर समझा रहा है, जैसे मेरी वीडियो चल रही है, जो जो मैं बोल रही हूँ बोर्ड पे भी सबको दिख रहा होता है, स्क्रीन पे जो दिख रहा होता है उसे साथ के साथ लिखते रहा करो, जिससे कि वो लॉन्ग टर्म में पहुँचता रहे।
तो अब हो गई है SST full complete. कैसे पढ़ा था मैंने, पहले वीडियो देखी थी, उसके साथ साथ मैं NCERT के बैक क्वेश्चन ज़रूर खोल लिए थे, जिससे कि चैप्टर का ग्लिम्स मिलता रहता है। साथ ही आप कभी चैप्टर के बैक क्वेश्चन को ज़रूर देखा करो जब भी वीडियो से पढ़े होते हो, बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं NCERT के बैक क्वेश्चन भी। SST हो गई है कंप्लीट। अब मैं लूँगी 10 मिनट का ब्रेक एंड उस ब्रेक के बाद मैंने कंप्लीट करनी है इंग्लिश, और इंग्लिश तो दीदी की वीडियो से, किसकी, सिमरन दीदी की वीडियो से करना बहुत आसान है। तो मैं इंग्लिश की बुक भी नहीं लेकर आई हूँ, उसी से सारा कंप्लीट हो जाएगा। रिवीजन बैच से क्वेश्चन आंसर्स कर लेंगे। सो 10 मिनट के ब्रेक के बाद मिलते हैं। ब्रेक टाइम हो गया है ओवर और मैं आ गई हूँ अपनी जगह पे वापस। अब करना है कि इंग्लिश, और इंग्लिश आप एक रात में 5 से 6 चैप्टर भी आराम से कंप्लीट कर सकते हो अगर आप मेरी वीडियो से पढ़े हो तो। जैसे ही पढ़ना स्टार्ट करना है, मैं बुक ही नहीं लेकर आई हूँ इंग्लिश की, वीडियो से एनफ है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, एवरीथिंग is there. बस 2 रजिस्टर पेन बहुत है इंग्लिश को कंप्लीट करने के लिए। अरे वो स्टडी GPS में टेक लगाना भूल गई थी, तो ये काम ज़रूर करा करो, खुद को सेटिस्फैक्शन मिलता है भैया। 3 घंटे के अंदर पूरा का पूरा rise of nationalism in Europe complete हो गया, तो इसको लगा दिया फुल ऑन टिक। अब स्टार्ट कर लो दूसरा चैप्टर, डन। तो ये देखो मैंने लेटर टू गॉड का रखा है, फर्स्ट राइट का रखा है, Nelson Mandela का रखा है और डायरी ऑफ एन फ्रैंक भी का रखा है। तो अब कौन सा चैप्टर बचा, the 100 dresses, वो दो दो लड़के वाली थी। तो आज वो वाले चैप्टर को किल करना है और आगे उसके बाद जितना टाइम होगा सब कंप्लीट, अपनी अपनी पोटेंशियल के हिसाब से कंप्लीट करना है। So let us start English now. English के लिए जब भी कोई चैप्टर तुम्हें सर्च करना है, कुछ भी नहीं करना है तुम्हें, चैप्टर का नाम डालना, आगे डालना बाय Simran Sahni. जैसे लेटर टू गॉड है, a letter to God by Simran Sahni, और वो बाय Simran Sahni लिखने से तुम्हें साथ में मेरे इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की वीडियो जो 2-2 3-3 मैं बना चुकी हूँ वो भी मिल जाएगी कि चैप्टर की वीडियो देखी, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करा, डन डन, सब कंप्लीट है उनके अंदर। तो यहाँ मैं कर रही हूँ search the 100 dresses by Simran Sahni, अपने आप यूट्यूब सब तुम्हें दे देगा निकाल के।
वीडियो देख ली मैंने, 20 मिनट की वीडियो थी, बाकी की देर मैंने इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को करा। मैं अपना बताऊं तो मेरा ऑलमोस्ट 40 मिनट्स में कंप्लीट हो गया था पूरा का पूरा चैप्टर। और तुम लोग अपनी पोटेंशियल के हिसाब से कंप्लीट करोगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन अच्छे से लर्न करना, वीडियोस अपने हिसाब से जितनी देर में आपका कंप्लीट होता हो जल्द से जल्द उसको कंप्लीट कर लेना। तो 100 ड्रेसेस पे लगा देते हैं टिक। और मैं तो जा रही हूँ सोने, बट आप लोग 2 बजे तक पढ़ो। अगर कल आपका स्कूल है तो 1:30 बजे तक मैक्सिमम अपना जितने आगे के चैप्टर्स कंप्लीट हो सकते हैं उन्हें कंप्लीट करके तुम्हारे को फुल कंप्लीट करना है उनको, फिर सोना है आप लोगों को। अगर तुम्हारे स्कूल नहीं है फिर क्या टेंशन है, be a pro night owl. 4 बजे सोना, 3 बजे सोना, कि जब तक भैया ये सारे के सारे टिक्स कंप्लीट हो जाए, पूरी इंग्लिश को फाड़ देंगे फिर सोएंगे। इस तरीके की मोटिवेशन के साथ किल कर देना सारे के सारे चैप्टर्स को। तो मैं तो जा रही हूँ सोने। अब सोने जाने से पहले एक चीज़ बिल्कुल इंश्योर कर लेना कि सुबह का अलार्म लगा लेना। अगर तुम लोग 10 बजे उठ रहे हो ना सुबह 4 बजे सो के, तो तुम्हारी नींद पूरी हो जाती है। तो even if you are a pro night owl, तो इसका मतलब ये नहीं कि सुबह 1 बजे उठ रहे हो, 2 बजे उठ रहे हो सुबह के, उसका क्या फ़ायदा है, फिर तो रात की स्टडी वेस्ट हो गई। तो अगर 4 बजे सो रहे हो तब भी 11 बजे तक उठ जाना, 3 बजे तक पढ़े हो अगर आप रात को तो 10 बजे तक उठ जाना। तो सुबह का अलार्म लगा लेना एंड टाइम पे 10 बजे तक उठ जाना कि अगले दिन का वेस्ट भी हमें, अगले दिन भी हमें को वेस्ट नहीं करने हैं। So with this I am ending this video. Best of luck. Vlog अच्छा लगा है तो बता देना। आज मैंने सोचा थोड़ा डिफरेंट करती हूँ, because usually मैं आपको हमेशा बोर्ड पे आके ट्रिक्स देती हूँ कि आप ऐसा करो, ऐसा करो, ऐसा करो। So I thought why not मैं ही तुम्हें तुम्हारी ज़िंदगी जी कर दिखा दूँ कि इस तरीके से करोगे तो 99% आनी ही आनी है तुम्हारी। एंड प्लस एक बात मुझे याद आई है, 12th class के बच्चों परेशान मत होना। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो बता दो, एक दिन तुम्हारा भी व्लॉग बनाएंगे जिसमें 12th की स्टडीज़ को किल करने वाले हम, और जो तुम्हारे से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बातें हैं। और अगर कोई नया स्टूडेंट है 10th का एंड 12th का, जो अभी अभी 10th और 12th में आए हैं, तो तुम्हारी बोर्ड एग्जाम प्रिपरेशन थोड़ी सी डिफरेंट होगी। तुम्हारी प्रिपरेशन हमने ऐसी स्टार्ट करनी है, मुझे कमेंट करके बताते रहो that I am new in class 10, I am new in class 12th। तुम्हारी प्रिपरेशन ऐसी होनी है कि 100% लेकर आने हैं, तो तुम्हारा लिए एक डिफरेंट प्लान चलेगा इस साल। तो नए बच्चे कमेंट कर दो, पुराने बच्चे best of luck and I am ending this video.